नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube channel Prince education point पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं SSC JE एग्जामिनेशन के बारे में कि ऑनलाइन एग्जाम आपको कैसे कैसे देना होता है। जैसे कि आपके छोटे छोटे डाउट्स होते हैं तो ऑनलाइन एग्जाम में आपको क्वेश्चन को अटैम्प्ट कैसे करना है, क्वेश्चन को यानी कि मूव कैसे करना है, अगले क्वेश्चन पे कैसे आना होगा, यानी कि क्वेश्चन आपने गलती से कर दिया तो उसको रिमूव कैसे करोगे आप लोग, और देखिए आप लोग पेपर को सबमिट कैसे करोगे, आप लोग अपना सब्जेक्ट वाइज डायरेक्टली चेंज कैसे कर सकते हो, मार्क फॉर रिव्यू का मतलब क्या होता है, क्वेश्चन को इरेज करना है तो कैसे करेंगे, और जैसे कि मतलब यानी कि काफ़ी क्वेश्चंस होंगे जो कि आपके माइंड में होंगे। तो मैं ऑनलाइन एग्जामिनेशन के बारे में कंप्लीट डिटेल में बात करने वाला हूँ, स्टेप बाय स्टेप डिटेल में बात करेंगे। आप एक बार कंप्लीट वीडियो को देख लो, अगर आप SSC JE का एग्जाम देने जा रहे हैं तो एक बार वीडियो को कंप्लीट देखे जाएं, जिससे कि आप लोगों को इसके बारे में कंप्लीट डिटेल में आराम से पता चल जाए। ठीक है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैं आप सभी को बताना चाहूँगा, अगर आप इसी तरह की वीडियो पाना चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन बटन प्रेस करें, ताकि मैं जब भी कोई आगे वीडियो लेके आऊँ आपको तुरंत अपडेट मिले। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना देरी के। सबसे पहले दोस्तों मैं आप सभी को बताना चाहूँगा, देखिए आपको ये यानी कि ये वीडियो आपको देखना चाहिए जिसमें मैंने आप सभी को बताया कि ऑनलाइन एग्जाम इंस्ट्रक्शंस क्या-क्या होते हैं, क्या-क्या चीज़ें आपको वहाँ पे सेंटर पे लेके जानी होती है। अगर आपका मान लो ये गलती है आपके नाम या डीओबी आपको, तो क्या करना चाहिए। मीन्स आप लोग एग्जाम देने जा रहे हैं तो एक बार इस वीडियो को देख के जाएँ, जो कि आपको बहुत हेल्पफुल रहने वाला है। पूरे प्रोसेस के बारे में इस वीडियो में मैंने आपको बताया है। ठीक है, इसका लिंक मैं आपको description box and I button पर दे दूँगा, जिससे जाके आप लोग इसको देख सकते हैं। ठीक है, अब मेनली बात करते हैं कि आपको ऑनलाइन एग्जामिनेशन कैसे देना होगा। देखिए दोस्तों मैं आपको बिल्कुल बेसिक से बताऊंगा, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, जब आप अपने एग्जाम हॉल में जाओगे तो उस तरीके से आप लोगों को यहाँ पे बैठना है। इस तरीके के सामने आपकी पीसी होगा और साथ ही यहाँ पे एक कीबोर्ड रखा होगा और इस पोस्चर में आपको यहाँ पे बिठाया जाएगा और साथ, साथ में बराबर में आपके राइट हैंड साइड पे एक होगा माउस। ठीक है, इस माउस से ही आपको सारे काम करने हैं, इसी से क्वेश्चन आपको टिक करने हैं, इसी से पेपर सबमिट करना है, सब कुछ इसी से आपको करना होता है। ठीक है भाई, बाकी इसमें कीबोर्ड का यूज आप लोग केवल अपना रोल नंबर और पासवर्ड डालने के लिए करते हैं। अगर आप ये भी नहीं करना चाहें तो ये भी आप कीबोर्ड को छोड़ के आप लोग अपना माउस से डाल सकते हैं, यहाँ पे ये भी ऑप्शन अवेलेबल होता है। ठीक है, अब देखिए माउस को कैसे पकड़ना है, जैसे कि मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। माउस को पकड़ने का तरीका क्या होता है, ये देखिए काफ़ी कैंडिडेट जानते होंगे, लेकिन मैं आपको बिल्कुल बेसिक से बता रहा हूँ, एक बार जान लोगे और अच्छे से तो बढ़िया रहेगा। ठीक है, अब देखिए ये होती है आपकी इंडेक्स फिंगर, पहली उंगली जो होती है आपको वो यहीं से आपको पकड़ना है और इसी से आपको टिक करना है। ये पहली उंगली जो आपको दिखाई दे रही है, ठीक है, ये बोलते हैं हम जिसको इंडेक्स फिंगर है ना। और ये होता है इसमें बीच में स्क्रॉल होता है कि स्क्रॉल मतलब होता है अप डाउन करने के लिए। ठीक है, अगर आपको इसको देख कहीं क्वेश्चन आपको नहीं दिख रहा है तो उसको अप डाउन कर सकते हैं। और देखिए ये सारी उंगलियाँ आपको पीछे रखनी होती हैं, जिनसे आपको कोई भी टच करने की ज़रूरत नहीं है। और देखिए केवल जो काम होता है वो पहली उंगली का ही रहता है, जिससे आपको क्वेश्चन को टिक करना होता है। ठीक है, और अंगूठा आपको इधर रखना पड़ता है। मीन्स क्वेश्चन को जब भी आप टिक करेंगे तो आप लोग इस उंगली से ही करेंगे और इसी क्वेश्चन को आप लोग अपना रिमूव और अपना जो भी करना है इसी उंगली से आपको यूज करना है। ठीक है भाई, आगे मैं बात करता हूँ। अब सिंपली आप लोग अपना इंटरफेस कैसा दिखाई देगा जब अपने एग्जाम हॉल में जब यानी इंटरफेस पर बैठोगे तो। ठीक है, इस तरीके से आपको पीसी दिखाई देगा, जो कि आप लोग देख सकते हैं, जहाँ पे आप लोग अपना ऑनलाइन एग्जाम दोगे। और यहाँ पे देखिए आपको सिस्टम का आईडी दिखाई देगा, सिस्टम नेम, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे नाम दिखाएगा, जो भी आपका नाम होगा जो आपने दिया होगा। उसके बाद कैंडिडेट का फ़ोटो दिखाई देगा, जो भी फ़ोटो आपने यहाँ पे लगाया होगा वो फ़ोटो आपको दिखाई देगा। साथ ही देखिए यहाँ पे आपको अपना रोल नंबर डालना है, जो कि आपको अपना एडमिट कार्ड पे लिखा हुआ है, और एक पासवर्ड डालना है जो कि आपकी डीओबी होगी विदाउट स्पेस स्पेशल कैरेक्टर, जो कि आपके एडमिट कार्ड पे लिखी हुई है पासवर्ड के रूप में, ठीक है। उसके बाद आप लोग बोल, यहाँ पे एक सर और मैम होंगे, वो आपको बोलेंगे कि इनको फिलअप करिए, तो हमको वहाँ पे फिलअप कर लेना। उसके बाद वो बोलेंगे आई लॉगिन पे क्लिक करिएगा, तो आपको लॉगिन पे क्लिक कर देना है। मीन्स कहने का मतलब है जो इन्विजिलेटर होते हैं उनके कहने कहने पे आपको जैसे जैसे वो कहते जाते हैं वैसे वैसे आपको करना होता है, ठीक है। कुछ इंस्ट्रक्शंस होते हैं, इनको आप इंग्लिश में पढ़ना चाहें इंग्लिश में पढ़ सकते हैं, अगर आप इसको हिंदी में भी पढ़ना चाहते हैं तो यहाँ पे हिंदी के लिए भी ऑप्शन अवेलेबल है। यहाँ पे देखिए लैंग्वेज को इसमें व्यू, व्यू इन पे क्लिक करके आप इसकी लैंग्वेज चेंज कर सकते हैं। हिंदी वाले इंग्लिश पे क्लिक, हिंदी, हिंदी पे क्लिक कर सकते हैं, इंग्लिश वाले छोड़ देंगे, क्योंकि ऑलरेडी इंग्लिश पे है। इन इंस्ट्रक्शंस को आपको अच्छे से पढ़ना है, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं एक ऑप्शन दिखाता है पहले नंबर पे वाइट कलर का, तो वाइट कलर का मतलब होता है कि आप क्वेश्चन को अपना यानी कि चेक ही नहीं कर पाएँ, क्वेश्चन को विजिट ही नहीं कर पाएँ, तो आपको वाइट कलर का ऑप्शन दिखाई देगा क्वेश्चन टैग में। उसके बाद एक ऑप्शन दिखाई देता है रेड कलर का, आपने क्वेश्चन तो देख तो लिया है लेकिन उसका आंसर नहीं किया है, not answer है ना, आपको आंसर सीन करने के बाद आप उसका आंसर नहीं दोगे तो रेड कलर का दिखाई देगा, और आप आंसर किसी क्वेश्चन का आंसर दे देते हैं तो आपको ग्रीन कलर का दिखाई देता है। और देखिए अगर आप आंसर नहीं देंगे और डायरेक्ट मार्क फॉर रिव्यू में डाल देंगे तो आपको इस तरीके से दिखाई देगा, और अगर आप आंसर देने के बाद मार्क फॉर रिव्यू में डालोगे तो इस तरीके से आपको दिखाई देगा, ठीक है भाई। ये क्लियर हो गया मार्क फॉर रिव्यू को लेके। अब सिंपली वो बोलेंगे कि ये सब पढ़ने के बाद आप बोलिएगा नेक्स्ट पे क्लिक करो, तो आपको नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। वो बोलेंगे कि आप इनको अच्छे से पढ़िएगा एक बार, जो भी यहाँ पे दे रखा है तो आप इनको एक बार अच्छे से पढ़ा पढ़ सकते हैं, जैसे यहाँ पे दे रखा है, ठीक है भाई। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपका इस तरीके से दे रखा होगा, तो देखिए यहाँ पे आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों में फिर से मिल जाता है, तो आप जिस भी लैंग्वेज में देना चाहें उस लैंग्वेज में आप कर सकते हैं, ठीक है। एक ऑप्शन आपको मैं यहाँ पे दिखाई देता हूँ, जैसा कि आपको कोई ये दिखाई दे रहा है, एक पेज देते हैं एसएससी वाले, वो पेज पे आपको लिखना होता है, ये चीज़ें लिखी हुई है, हिंदी में लिखना चाहें हिंदी में लिख सकते हैं या इंग्लिश में लिखना चाहें इंग्लिश में लिख सकते हैं। जैसे कि लिख रहा है tough time don't last but tough people do, ठीक है ना। यानी कहने का मतलब है कि जो हिंदी में करना चाहें हिंदी में कर सकते हैं, इंग्लिश वाले इंग्लिश में। एक हैंड रिटन आपको लिखना होता है, एसएससी एक पेज देता है उस पर, ठीक है, जिस पे आपकी पर्सनल डिटेल भी डालनी पड़ती है। उसके बाद इंस्ट्रक्शंस को आपको पढ़ना है, जो कि आप लोग जानते होंगे कितने क्वेश्चन आते हैं, आप लोग अच्छे से जानते हैं, ठीक है। आगे बात करते हैं, देखिए आपको उसके बाद यहाँ पे एक लैंग्वेज का ऑप्शन मिलता है कि आप किस लैंग्वेज में आपको एग्जाम देना चाहते हैं, तो लैंग्वेज आपको यहाँ पे सेलेक्ट करनी है। जो कैंडिडेट इंग्लिश में देना चाहे इंग्लिश पर सेलेक्ट करेंगे, हिंदी वाले हिंदी पे सेलेक्ट करेंगे। जैसा कि मैं हिंदी पे आप सभी के सामने सेलेक्ट करता हूँ, और एक I have read the instructions का आपको एक टिक करना पड़ता है। जैसे आप उस पर टिक कर देते हैं वो इन्विजिलेटर बोलते हैं कि ये करने के बाद आपको यानी कि I ready to begin mean start the exam पे क्लिक करना होता है, वो बोलेंगे तभी करना, अन्यथा अपनी तरफ से नहीं करना, ठीक है भाई। उसके बाद वो बोलते हैं कि आई रेडी टू स्टार्ट पे क्लिक करिएगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक कर दोगे आपका एग्जाम स्टार्ट हो जाएगा, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। ठीक है भाई, आपका एग्जामिनेशन स्टार्ट हो जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा, वहाँ पे तुरंत ओपन हो जाएगा। मैं मोबाइल फ़ोन में करके दिखा रहा हूँ तो उसके लिए थोड़ा टाइम लग रहा है। और देखिए यहाँ पे आपको एक साइड में टाइम चलता हुआ दिखाई दे जाएगा। एग्जाम्पल के लिए आपको पता है कि आपको पता है एक सौ बीस मिनट मिलते हैं, लेकिन मैं आपको यहाँ पे नवा नवासी से सॉरी नब्बे मिनट आपको देख रहे हैं, तो इस चीज़ को आप लोग इग्नोर करिएगा एक, एक मिनट के लिए। लेकिन ये जो है आपका क्या है, टाइमिंग इस तरीके से ही चलता है, लेकिन टाइम तो आपको 120 मिनट दिया जाएगा, जो आपको एडमिट कार्ड में लिखा हुआ है इतना ही मिलेगा। ठीक है भाई, क्लियर हो गया होगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपको क्वेश्चन दिखाई दे रहे हैं, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, ये क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहा है रीजनिंग का। ऐसे ही आपको कोई भी सब्जेक्ट पहले आ सकता है, रीजनिंग आ सकता है, जीके आ सकता है, या फिर आपने स्ट्रीम जो भी होगा आपका सिविल, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, तो वो आपको आ सकता है। ठीक है, तो ये आपका आता है सबसे पहले, ज़्यादातर मोस्टली चांसेस हैं कि रीजनिंग ही आएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपको इस तरीके से मिलेगा, आपको इसको पढ़ना है और इसको आंसर देना है। मान लो मैं इसका आंसर कोई भी लगा देता हूँ रैंडमली, मैंने हालांकि सॉल्व नहीं किया है, देखिए मैं आपको एग्जांपल के लिए बता रहा हूँ, तो इसलिए मैंने इस क्वेश्चन को यानी कि करने के बाद आपको सॉल्व करके करना है। ठीक है, आपने मैंने इसका ऑप्शन लगा दिया और आपको मैं अगले क्वेश्चन पर आना है, मतलब इस क्वेश्चन को सेव करना है। तो सिंपली मैं क्या करूँगा, एक ऑप्शन होगा आपको राइट हैंड साइड पर सेव एंड नेक्स्ट का, सिंपली आपको सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करोगे तो जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, देखिए, और जैसे आपके इस तरीके से इंटरफेस आएगा, उसके बाद आपको फिर से सेकंड क्वेश्चन आ जाता है। फिर मैं इसका कोई क्वेश्चन आंसर दे देता हूँ, इस तरीके से आंसर दे दूंगा। उसके बाद फिर से आपको सेवन नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। देखिए दोस्तों, जो भी क्वेश्चन का आप आंसर दे दोगे इस तरीके से आपको दिखाई देगा, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कैसा ग्रीन कलर का। ठीक है, दो क्वेश्चन मैंने कर लिए हैं तो ग्रीन कलर का दिखाई दे रहा है। उसके बाद देखिए, अब मान लो ये क्वेश्चन है, मैं इसको नहीं करना चाहता, इसको छोड़ना चाहता हूँ, तो डायरेक्टली सेवन नेक्स्ट पे क्लिक कर दूंगा। और उसके बाद देख सकते हैं आप लोग, ये आपका नहीं दिखा रहा। मीन्स कहने का मतलब है, अब हमने थर्ड क्वेश्चन जो है वो हमने नहीं किया, तो इस तरीके से कैसा दिखा रहा है, रेड कलर का दिखा रहा है। ठीक है, मतलब जो भी क्वेश्चन हम लोग नहीं करेंगे वो रेड कलर का दिखाएगा, जो क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लेंगे वो ग्रीन कलर का दिखाएगा। ठीक है भाई, उसी नंबर पर दिखाई देगा। ठीक है ना, क्लियर हो गया। अब ये क्वेश्चन है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं इस तरीके से, और अगले इसको भी छोड़ना चाहें डायरेक्टली छोड़ सकते हैं। यहाँ पे इस तरीके से मैंने यहाँ पे छोड़ दिया और अगले क्वेश्चन का मैं आंसर देना चाहता हूँ तो मैंने आंसर दे दिया इस तरीके से। देखिए आप आंसर दोगे उसी का ग्रीन कलर का दिखाई देगा, जो आप आंसर नहीं दोगे, जैसे कि यहाँ पे नहीं दिया तो रेड कलर का दिखाई दे रहा है, आंसर दे दिया तो ग्रीन कलर का दिखाई दे रहा है। ठीक है भाई, क्लियर हो गया। अब मैं आपको बताता हूँ कि आप लोग मार्क फॉर रिव्यू को कैसे कर सकते हो। ठीक है, अब ये वाला क्वेश्चन है, मान लो ये कोई क्वेश्चन है इस तरीके से। ठीक है, अब मैं इसको मार्क फॉर रिव्यू में डालना चाहता हूँ तो मार्क फॉर रिव्यू में कैसे डालूंगा। देखिए मार्क फॉर रिव्यू में डालने के लिए यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है मार्क फॉर रिव्यू का, नीचे आपको सिंपली मार्क फॉर रिव्यू में डाल देना है। आपने क्वेश्चन का टिक नहीं किया लेकिन आपने मार्क फॉर रिव्यू में डाल दिया। अगर आप क्वेश्चन का टिक नहीं करोगे, मार्क फॉर रिव्यू में डाल दोगे तो आपको मैंने बताया था पहले ही ये सर्कल सा दिखाई देगा, लेकिन इसमें कुछ भी आपको नहीं दिखाई देगा। ठीक है भाई, ये आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था। ठीक है, अब मैं आपको अगला क्वेश्चन पे आ चुका हूँ, इसको मैं छोड़ना चाहता हूँ तो मैं इसको छोड़ देता हूँ। ठीक है, अब मेरे पे ये आता नहीं है तो इसलिए मैंने छोड़ दिया। अब ये क्वेश्चन है, मैंने मान लो इसको करना चाहता हूँ तो मैंने कर लिया इस तरीके से और इसका आंसर भी दे दिया। अब देखिए जो भी आप अपना आंसर दोगे वो इस तरीके से दिखाई देगा। अब मैं आगे बताता हूँ कि आपको यानी कि आंसर देने के बाद मार्क फॉर रिव्यू में कैसे डालना है। मान लो कि मैंने इसका आंसर दे दिया सी ऑप्शन, उसके बाद देखिए मैं इसको मार्क फॉर रिव्यू में डाल देता हूँ, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। आंसर देने के बाद मार्क फॉर रिव्यू में डालूंगा तो किस तरीके से दिखाई देगा, ठीक है, आप लोग यहाँ पे देखिएगा। अब मैं आपको सारा कंप्लीट करके दिखा दिया। आंसर दे दोगे तो ग्रीन कलर का दिखाई देगा, आंसर नहीं दोगे तो रेड कलर का दिखाई देगा। और आप यानी आंसर नहीं दोगे और मार्क फॉर रिव्यू में डायरेक्ट डाल दोगे तो ये आपको किस ये सर्कल दिखाई देगा केवल। और आप आंसर देने के बाद मार्क फॉर रिव्यू में डालोगे तो सर्कल के साथ में एक डॉट सा लगाएगा, वो इसका दिखाई देगा, ठीक है। अब ये क्यों यूज करते हैं ये मैं आपको बता देता हूँ। देखिए ये इसलिए यूज करते हैं हम लोग, मार्क फॉर रिव्यू का यूज इसलिए करते हैं कि इससे हमको पता लग जाए, क्योंकि इतने सारे क्वेश्चन होते हैं हम फाइंड नहीं कर पाते हैं कि ये क्वेश्चन कौन सा नंबर क्वेश्चन था जो कि हमने अपना, मुझे याद नहीं था, मुझे बाद में उसको करना है, ठीक है। ये बाद में करने के लिए, इंडिकेट करने के लिए होता है बस, और कुछ नहीं, इसका कोई मतलब नहीं होता। इसका कोई भी नंबर आपको नहीं मिलेगा जब तक आप इसका आंसर नहीं करोगे, ठीक है भाई। और वो, वो उनके बारे में बता देता हूँ, जो क्वेश्चन, जो लोग आंसर करने के बाद मार्क फॉर रिव्यू में डालते हैं तो उनको नंबर मिलता है अगर आपका क्वेश्चन सही होगा तो, ठीक है। लेकिन अगर आप गलत होगा तो उसका नेगेटिव मार्किंग भी काटा जाएगा, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। ये क्लियर हो गया होगा मेरे हिसाब से, ठीक है भाई। नेगेटिव मार्किंग है इस एग्जाम में, जो कि आप लोग जानते हैं। 200 क्वेश्चन आने वाले हैं, 2 घंटे का आपको टाइमिंग दिया जाएगा, ये आप लोग अच्छे से ध्यान रखें, ठीक है भाई। क्लियर हो गया, टाइमिंग आपका विशेषकर ध्यान रखें, इस तरीके से चलता है उल्टा, लेकिन आपको 120 मिलेंगे, 120 मिनट मिलेंगे, ये आपको पता है, ठीक है। डायरेक्टली मैंने आपको ये बता दिया। अब मैं आपको बात करता हूँ, मान लो ये क्वेश्चन है, अब मैं कोई, कोई भी क्वेश्चन है, जैसे कि मैंने आपका 8 नंबर क्वेश्चन आप सभी के सामने क्लिक किया। अब देखिए मुझसे ये क्वेश्चन गलती से हो गया है, मैं इसको रिमूव करना चाहता हूँ, मुझे ये छोड़ना है, क्वेश्चन करना नहीं है, तो करना नहीं है तो सिंपली मैं क्या करूँगा, यहाँ पे एक ऑप्शन आपको जैसे कि यहाँ पे दिखा रहा है, इस पर फिर से टिक करूँगा, ये इसको क्या करूँगा, फिर मैं सिंपली डायरेक्ट सेवन नेक्स्ट पे कर दूंगा। देखिए 8 नंबर क्वेश्चन आप सभी के सामने कैसा हो जाएगा, रेड कलर का, ठीक है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं अब कैसा हो गया, ये रेड हो गया, मतलब मैं ये क्वेश्चन हमने हटा दिया, इसको रिमूव कर दिया है, क्योंकि मुझसे ये गलती से हो गया था इसलिए, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग है इसलिए मैं इसको हटाना चाहता हूँ, तो हटा देंगे इस तरीके से, ठीक है। अब मेनली बात करते हैं, मान लो आपसे क्वेश्चन, अब ये क्वेश्चन है देखिए कोई भी, अब मुझसे ये ऑप्शन है, मैं इसका बी लग, सी ऑप्शन लग गया है, मैं इसको चेंज करना चाहता हूँ, बी वाला ऑप्शन करना चाहता हूँ, तो इस तरीके से मैं इसको क्वेश्चन को यानी कि आगे पीछे भी कर सकता हूँ। ऑनलाइन एग्जामिनेशन में ये फायदा है कि आप क्वेश्चन को अन्य ऑप्शन को चेंज भी कर सकते हैं, ठीक है भाई। ये क्लियर हो गया होगा मेरे हिसाब से। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपको ये चलते रहते हैं, जो भी क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं, क्वेश्चन नंबर आपको दिखाई देंगे, हालांकि ये इस कॉलम में दिखाई दे रहे हैं आपको, लेकिन वहाँ पे एग्जामिनेशन हॉल में इस तरीके से दिखाई देंगे नंबर, ठीक है। अब आप किसी क्वेश्चन पे डायरेक्टली मूव करना चाहते हैं तो डायरेक्टली आप किसी क्वेश्चन पे भी मूव कर सकते हैं। मान लो मैं 20 क्वेश्चन पे डायरेक्टली मूव करना चाहता हूँ तो 20 नंबर पे माउस लाना और क्लिक कर देना है, उसके बाद आप लोग डायरेक्ट 20 नंबर क्वेश्चन पे आ जाओगे, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। इस तरीके से आप क्वेश्चन पे डायरेक्टली मूव आउट कर सकते हो, ठीक है भाई। और डायरेक्टली आप मान लो सेकंड नंबर क्वेश्चन पे आते हैं तो सेकंड पे आपको टिक करना है, जैसे कि मैं आप सभी के सामने करता हूं। तो मैंने सेकंड पे क्लिक किया तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं सेकंड पे हम आप अब आ चुके हैं, ठीक है भाई। इस तरीके से डायरेक्टली आप लोग आ सकते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन दिखाई देगा, यहाँ पे इस तरीके से मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ, यहाँ पे इस तरीके से, और यहाँ पे आपको सिंपली दिखाई देगा, पहला ऑप्शन होगा रीजनिंग का, दूसरा ऑप्शन जीके का, तीसरा होगा आपके जो भी सब्जेक्ट होगा, रीजनिंग साथ ही जैसे कि आप लोग देख सकते हैं इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, सिविल, तो वो आपको इस कॉलम में दिखाई देगा। तो जिसके भी क्वेश्चन आप लोग पहले करना चाहते हैं उस पर आप कर सकते हैं, ऐसा नहीं है, ठीक है, आप लोग कर सकते हैं जो भी आपको लगे। मैं मान लो आप अपने सब्जेक्ट से रिलेटेड करना चाहते हैं, जैसे कि आप ब्रांच से रिलेटेड मान लो आप लोग सिविल करना चाहते हैं, सिविल वाले सिविल करेंगे, इलेक्ट्रिकल वाले इलेक्ट्रिकल करेंगे, मैकेनिकल वाले मैकेनिकल, तो उसी के क्वेश्चन आएंगे। तो डायरेक्ट आप इसको करना चाहते हैं तो पहले इस पर क्लिक कर लो, जितने भी आपके आपको पता है कि आपके सौ क्वेश्चन आते हैं तो आपको इसमें सौ कॉलम में सौ क्वेश्चन दिखाई देंगे, आप इनको कर सकते हैं। और आपको ये लगता है कि मुझे जीके के क्वेश्चन पहले करना है तो मैं इस यहाँ पे ऑप्शन पे क्लिक कर लो, तो जीके के ऑप्शन पहले आ जाएंगे आप सभी के सामने। और आपको ये लगता है कि मुझे रीजनिंग पहले करना है तो रीजनिंग तो आपका पहले नंबर पर आएगा ही, और नहीं आए तो आपको क्लिक करके रीजनिंग पहले कर लेना है, ठीक है। इस तरीके से आप लोग अपना सब्जेक्ट को भी यानी कि सबसे पहले प्रायोरिटी दे सकते हो, चेंज कर सकते हो, ठीक है भाई। बस इतना ही था इस वीडियो में, और कुछ भी नहीं है। उसके बाद जैसे आपका टाइमिंग चलता रहता है, टाइमिंग का विशेषकर ध्यान रखना है। रफ और पेन आपके एग्जामिनेशन हॉल में दिए जाते हैं, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। देखिए रफ पेन यानी कि रफ वर्क करने के लिए जो भी आप लोग सॉल्व करोगे रीजनिंग के लिए, तो वो आपको यानी कि रीजनिंग वगैरह और जो भी आपके कैलकुलेशन में आती है उसको सॉल्व करने के लिए आपको यानी कि एग्जामिनेशन हॉल में रफ और पेन दोनों दिए जाते हैं। उसके बाद आपका एग्जामिनेशन खत्म हो जाता है तो वो चीज़ें आपके ले ले ली जाती हैं, ठीक है। और यहाँ पे आपका टाइमिंग खत्म हो यानी कि टाइमिंग चलता रहता है, लेकिन आपका टाइमिंग जब तक नहीं खत्म होगा उसके उससे पहले आप सबमिट नहीं कर पाओगे एग्जाम को। इस चीज़ का मैं आपको पहले बता देता हूँ, ठीक है। एग्जाम जैसे टाइमिंग आपका खत्म हो जाएगा उसके बाद सबमिट का ऑप्शन एनेबल हो जाता है, आप उसको सबमिट कर सकते हो। वो आपको बोलेंगे एग्जामिनेशन हॉल में जितने भी इन्विजिलेटर होंगे वो आपसे बोलेंगे आपका टाइम खत्म हो चुका है और आपने जितने भी क्वेश्चन कर लिए होंगे टाइम से पहले कर लें। इस चीज़ का मैं आपको पहले बता देता हूँ, कहीं ऐसा ना हो कि आपने सॉल्व कर लिए अपने रफ पेन पेपर पे लेकिन आपने उसमें टिक ही नहीं किए। तो ये चीज़ें आपको नहीं करनी है, गलती नहीं करें बार बार, मैं आपको पहले बता देता हूँ, ठीक है। अगर आप इसकी प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो प्रैक्टिस लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल करा दूंगा, वहाँ से जाके आप इसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं। बस इतना ही था इस वीडियो में, बाकी आराम से मेरे हिसाब से आप लोग कर लीजिएगा इसी तरीके से। कोई भी दिक्कत आती है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ लो, मैं आपको रिप्लाई दे दूंगा। इतना ही था इस वीडियो में, फिलहाल आपको समझ में आ गया होगा क्लियर तरीके से, समझ में आ चुका है दोस्तों तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और एक बात और बताना चाहूँगा, जैसे आप लोग अपना एग्जामिनेशन कंप्लीट कर लेते हो उसके बाद आपके एग्जाम की समरी आ जाती है, आपको समरी में दिखाई देता है कि आपने कितने में से कितने क्वेश्चन किए हैं, किस सब्जेक्ट में कितने किए हैं, रीजनिंग में कितने किए हैं, जीके में कितने किए हैं और आपने जो भी आपका ब्रांच है उससे कितने किए हैं उसमें आपको दिखा देता है। और नीचे टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन भी दिखा देगा कितने में से आपने कितने किए हैं, ठीक है। वो बोलने के बाद आपको डायरेक्टली सबमिट पे एक बार फिर से क्लिक करना होता है। वो करने के बाद एक thank you का ऑप्शन आता है, ऐसे तरीके से आपका एग्जाम खत्म हो जाता है, ठीक है भाई। बस इतना ही था इस वीडियो में। इसी तरीके से ऑनलाइन एग्जामिनेशन होता है, उसके बाद आपका वेरिफिकेशन करने के बाद आपको अब वहाँ से बाहर कर दिया जाता है। तो आपको मेरे हिसाब से सब कुछ मैंने आपको डिटेल में बता दिया है। I hope आप लोग समझ चुके होंगे। समझ चुके हैं दोस्तों तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर करें सभी दोस्तों में और कमेंट करके जो बताएं आपको वीडियो कैसी लगी। अगर आपको सच में वीडियो हेल्पफुल लगी और मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन प्रेस करो ताकि मैं जब भी कोई आगे वीडियो लेके आऊँ आपको तुरंत अपडेट मिले। चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।